हेलो एवरीवन, आज है इकतीस दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vakrangee के बारे में। सत्ताईस रुपए का ये शेयर है और देखा जाए तो कोई उतनी बड़ी तेजी दिखा नहीं रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Vakrangee का शेयर क्या खरीदारी के लिए अट्रैक्टिव प्राइस पर ट्रेड कर भी रहा है कि नहीं, और इनका बिजनेस मॉडल कैसा है, क्या इनका बिजनेस मॉडल आने वा-, आने वाले दिनों में सस्टेनेबल है भी कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सत्ताईस रुपए का शेयर है Vakrangee का, और Vakrangee में अगर हम नजर करें तो पिछले एक महीने में ये नौ प्रतिशत तक टूट चुका है। तीस रुपए से टूटकर हालांकि उससे नीचे पच्चीस रुपए तक गया था, लेकिन वापस से बाउंस बैक दिखा दिया क्योंकि बाजार भी बाउंस बैक दिखा रहा है। एक साल में अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में इसने सैंतीस परसेंट की गिरावट दिखाई है, लेकिन चार्ट काफी इंटरेस्टिंग है। तेजी आती है एक झटके में आती है, बाद में बहुत बड़ी गिरावट आती है, फिर एक झटके में तेजी आती है, बाद में बहुत बड़ी गिरावट आती है, और अभी भी हम उस गिरावट को ही देख रहे हैं। इससे पहले भी अगर आप देखोगे तो Vakrangee का शेयर तेईस रुपए के आसपास गया था, लेकिन बाद में बाउंस बैक दिखा दिया था। इस बार वो पच्चीस रुपए के आसपास गया, बाद में बाउंस बैक दिखा रहा है। पांच साल का ग्राफ देखोगे तो एक अच्छा पीरियड था, गोल्डन पीरियड था इसका, पांच सौ रुपए पर ट्रेड करा था ये। उसके बाद कई सारे एलिगेशंस लगे इनके ऊपर कॉर्पोरेट गवर्नेंस के, टूट के बर्बाद हो गया ये शेयर। और बीच बीच में अगर तेजी दिखाने भी की भी इसने कोशिश करी तो वापस से नीचे की तरफ टूटता ही रहा। Vakrangee को लेकर अगर हम देखेंगे तो Vakrangee एक छोटी सी कंपनी है, तीन हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम बाईस लाख के, मतलब बहुत ही कम क्वांटिटी में अभी शेयर इसके ट्रेड होते नजर आ रहे हैं। इनके प्रॉफिट्स और रेवेन्यू, खास करके रेवेन्यू में बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन प्रॉफिट में बहुत ही कम ग्रोथ देखने को मिल रहा है। दो सौ करोड़ का इनका प्रॉफिट था पिछले साल सितंबर क्वार्टर में, लेकिन इस बार वो दो सौ चौंतीस करोड़ रहा, मतलब तेजी है वहां पर, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम कहां पर है? प्रॉब्लम यहां है कि जो पिछले साल छब्बीस सत्ताईस करोड़ का प्रॉफिट था क्वार्टरली, वो अब पांच करोड़ के आसपास रह गया है, जो कि कम है। इनको और ज्यादा बड़ा प्रॉफिट दिखाना पड़ेगा। इनके मार्जिन बहुत कम है। अगर आप खुद सोचिए कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो दो सौ पैंतीस करोड़ के आसपास है, लेकिन उसमें कंपनी पांच करोड़ का भी प्रॉफिट नहीं कमा पा रही है, मतलब मार्जिन बहुत कम है इनका। इनको अपने मार्जिन को बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पर प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर के पास बयालीस पॉइंट सिक्सटी परसेंट की होल्डिंग है, seven point nine two percent F I S के पास है, zero point zero five percent mutual fund, six point thirty two percent insurance company के पास है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं, अच्छी बात है। एल आई सी के पास सिक्स पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंट की होल्डिंग भी देखने को मिल रही है और डिविडेंड भी पे कर रहा है ये। Vakrangee में अगर हम देखें तो कोई भी बेचने की सलाह नहीं दे रहा है, मेरी भी बेचने की सलाह नहीं है Vakrangee में अभी इस प्राइस पर, क्योंकि अभी जिस प्राइस पे जो ये कंपनी ट्रेड कर रही है वो प्राइस से हमेशा हमने पहले भी एक बाउंस बैक देखा है।
यहाँ पर देखो तो 83% लोग according to money control user कह रहे खरीदारी करो, 17% लोग कह रहे कि होल्ड करो। कंपनी में अगर देखें तो लास्ट दो ट्रांजैक्शन हुए हैं इसी साल के, वो बिकवाली के ट्रांजैक्शन है, और वो भी तब जब शेयर 38 39 पे ट्रेड कर रहा था, तो वहां पे बेचे गए हैं शेयर्स। Vakrangee डिविडेंड की अगर हम बात करें तो बहुत कम पे कर रहा है। इस बार सिर्फ 5 पैसे पर शेयर का इसने डिविडेंड पे किया है, जो कि काफ़ी कम है। कंपनी की अगर हम बात करें, रेवेन्यू लगातार टूट रहे हैं इनके, लेकिन अब वो धीरे धीरे बढ़ते नजर आ रहे हैं। 6500 करोड़ का रेवेन्यू था जब शेयर 500 रुपये पर ट्रेड कर रहा था, बाद में एक ही झटके में 1500 आ गया, फिर 685 आ गया, फिर, फिर 314 आ गया, लेकिन अभी बढ़ रहे हैं इनके रेवेन्यू वापस। दो सौ, सॉरी, फाइनेंशियल ईयर 2022 में 780 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू रहा है। अभी भी अगर आप देखो तो इनका जो एवरेज रेवेन्यू है क्वार्टरली वो 200 से 250 करोड़ के आसपास है। तो एक्सपेक्टेड है कि कंपनी ऑलमोस्ट 900 करोड़ का रेवेन्यू दिखा सकती है फाइनेंशियल ईयर 2023 में, जो कि अच्छा रेवेन्यू होगा। और जहां तक बात करें इनके प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट भी आप देखो धीरे धीरे बढ़ते नजर आए, लेकिन अब वो कम होंगे। कम होंगे क्यों? क्योंकि पहले क्वार्टर में 4.5 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, दूसरे क्वार्टर में भी 4.5 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। कुल मिलाकर कंपनी ने 9 से 10 करोड़ का ही प्रॉफिट किया है फाइनेंशियल ईयर 2023 के दोनों क्वार्टर को मिलाकर, जबकि पिछले साल 110 करोड़ का प्रॉफिट था, 109 करोड़ का प्रॉफिट था, उससे पहले भी 60 करोड़ का था। तो ये बढ़ रहा था प्रॉफिट, लेकिन अब वो कम हो गया है। क्यों? क्योंकि मार्जिन पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा है इनके, और यही वजह है कि इनको अपने मार्जिन को बढ़ाना पड़ेगा। अगर वो नहीं बढ़ा पाते हैं अपने मार्जिन्स को तो तब तो दिक्कत है इनको। Vakrangee की वेबसाइट पर अगर मैं आपको ले चलूँ तो Vakrangee के कई सारे Vakrangee केंद्र हैं और इनका जो रेवेन्यू आता है सर्विसेज के जरिए ही आता है। अगर हम बात करें Vakrangee की स्ट्रेंथ की, तो Vakrangee केंद्र है 24,890 के आसपास के Vakrangee केंद्र है। 32 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में ये कवर्ड है, पाँच सौ पिचानवे डिस्ट्रिक्ट्स में ये कवर्ड है, कई मतलब 5834 पोस्टल कोड्स में कवर्ड है। मतलब बहुत ही बड़े पैमाने पर Vakrangee केंद्र है ज़रूर, लेकिन आपको ये शहरों में बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। Vakrangee केंद्र जनरली आपको देखने को मिलेंगे छोटे गांवों में और छोटे शहरों में, वो ज़्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि कंपनी जो सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है वो सर्विसेज ऐसी होती है कि जिसकी ज़रूरत लोगों को वहाँ पर ज़्यादा है। यहाँ पर अगर आप देखो तो इनकी सर्विसेज में आता है banking services, insurance services, financial services, ATM setup करने का भी काम है इनका। Vakrangee के कई सारे एटीएम्स आपने देखे होंगे। ई कॉमर्स एंड लॉजिस्टिक्स से जुड़ी हुई कई सारी सर्विसेज है जिसमें से आपको वो असिस्ट करते हैं ऑनलाइन शॉपिंग में, ऑनलाइन हेल्थ केयर में, ऑनलाइन ट्रैवल सर्विसेज में, टेलीकॉम और बिल पेमेंट को लेकर, लॉजिस्टिक को लेकर। इसके अलावा इन्होंने अभी हाल फिलहाल में डीमेट का भी शुरू किया था कि डीमेट ओपन करने को लेकर भी आपको हेल्प करते हैं। इसके अलावा अगर आप देखो तो और भी कई सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो Vakrangee करती है। अब आप ये बोलोगे कि अच्छा आने वाले दौर में तो भैया लोग जब खुद से ही करना शुरू कर देंगे तो क्या होगा इनका, तो अगेन मैं कहूँगा देखो Vakrangee केंद्र तो इनके जो एटीएम सेटअप है वो तो चलता रहेगा, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जहां तक बात है बाकी सर्विसेज की, जो अगर लोग खुद से इस्तेमाल करना शुरू कर दे तब क्या। तो मैं मानता हूँ कि टेक्नोलॉजी जो है वो समय के साथ और बड़ी और बेहतर बनती जाएगी। अगर जो सर्विस के साथ आज लोग यूज टू हो जाएंगे, कल को लोग अगर यूज टू हो जाएंगे तो कोई और नई टेक्नोलॉजी निकल कर आएगी जिसको लोगों को टीच करना, गाइड करने के लिए एक असिस्टेंस की ज़रूरत पड़ेगी आने वाले दौर में भी। तो यही कहूँगा मैं आपसे कि मुझे नहीं लगता कि कंपनी बर्बाद होने वाली है। और दूसरी बात, Vakrangee की एक सबसे अच्छी बात है और वो ये है कि कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं है, डेट नहीं है। लेकिन इस पर आंख बंद करके पैसा कभी भी नहीं डालना चाहिए, मैं पहले भी बोल चुका हूँ। मैंने पहले भी बताया था कि पैंतीस रुपए के ऊपर मैं Vakrangee को कतई नहीं खरीदूंगा और जो खरीदारी के मौके होंगे वो तीस रुपए के नीचे होंगे। अभी भी मैं, मैं अपने उसी स्टेटमेंट पर कायम हूँ। यहाँ पर अगर आप परफॉर्मेंस की बात करो तो भैया परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है इनका। वैल्यूएशन की भी अगर हम बात करें तो ओवर वैल्यूड है, क्योंकि इनका पी रेशियो छब्बीस का है, सेक्टर पी भी छब्बीस का है, तो आप इसको सस्ता तो पहली चीज़ नहीं कह सकते हो। और वो भी ऐसी कंपनी जिनके प्रॉफिट्स लगातार कम हो रहे हैं या फिर नहीं उतने अच्छे हैं, मार्जिन पर दबाव है, वो इस पी रेशियो के ऊपर मेरे हिसाब से जस्टिफाई नहीं करता। थोड़ा सा और करेक्शन का आपको इंतजार करना चाहिए। कम से कम अगर ये बीस या इक्कीस के पी रेशियो पर ट्रेड करता नजर आ जाए तब शायद हम वहां पर दाव खेल सकते हैं खरीदारी का। ग्रोथ की अगर हम बात करें तो फाइनेंशियल ग्रोथ पिछले कुछ सालों में मॉडरेट रहा है और इसके अलावा हाँ प्रॉफिट इनके थोड़े से इंक्रीज जरूर हुए हैं पिछले दो क्वार्टर का अगर हम देखेंगे तो, ठीक है, क्योंकि अगर देखा जाए तो पहले क्वार्टर में तकरीबन साढ़े चार करोड़ का प्रॉफिट था, दूसरे में चार करोड़ अस्सी पचासी लाख का था, तो थोड़ा सा इंक्रीज जरूर आया है। खरीदारी करने का सही मौका नहीं, शेयर ओवरबोर्ड जोन में जा चुका है, कोई, कोई भी रेड फ्लैग अभी के लिए नजर नहीं आ रहा है। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास अच्छी होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास बहुत कम होल्डिंग बची है। यहाँ पर डोमेस्टिक और एफआईएस काफी बड़ी क्वांटिटी में है, रिटेल्स और अदर्स के मिलाकर 43.11% की होल्डिंग है, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर के पास 17% की होल्डिंग है, अदर पार्टीज बहुत बड़ी क्वांटिटी में है 26.05%। ओवरऑल Vakrangee को लेकर मैं इतना ही कहूंगा कि कंपनी को लेकर मैं उतना ज़्यादा बुलिश तो नहीं हूं, लेकिन अगर ये आपको पच्चीस, बीस, पच्चीस की रेंज में मिलता है तो वहां पर आप रिस्क ले सकते हो, वहां पर आप खरीदारी करके चल सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें और Vakrangee लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.